दोस्तों, आज की रेसिपी जो शेयर कर रही हूँ, यूँ समझ लीजिए पंजाब से चलकर ये रेसिपी आपके पास आई है। तो चलिए बनाते हैं बहुत ही डिफरेंट सा breadpakora. ऑयल को गरम करेंगे, डालेंगे जीरा, साबुत धनिया हल्का सा क्रश करके और डालेंगे हींग। हल्का सा भूनना है, उसके बाद आपको इसमें ऐड कर देना है कसूरी मेथी। फ्लेम को यहाँ पर बिल्कुल लो रखें ताकि ये मसाले जले नहीं, नहीं तो टेस्ट जो है अच्छा नहीं आएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, धनिया powder, red chilli powder, then हल्दी पाउडर। इसके बाद डालेंगे इसमें हम थोड़ी सी सौंठ पाउडर, थोड़ा सा डाल देना है अमचूर पाउडर, थोड़ा सा टैंगी टेस्ट आए इसके लिए। हल्का सा चलाएंगे, उबले हुए आलू को अच्छे से मैश करके ऐड कर देंगे। चलाते हुए दो मिनट तक अच्छे से भून लेना है, पूरे मसाले अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं आलू के। पूरे मसाले में डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया, अच्छे से मिला लेना है। तो ये आपकी स्टफिंग रेडी हो गई। अब बनाते हैं बैटर। बैटर बनाने के लिए लेंगे बेसन एक कप, जिसमें जाएगा नमक, रेड चिली पाउडर, इसके साथ ही डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर। अच्छे से मिला लेना है और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए आपको इसका एक बैटर जो है वो रेडी बन रेडी करना है। तो दोस्तों, जब हम पंजाब साइड घूमने गए थे, वहाँ पर एक रेस्टोरेंट में मैंने ये रेसिपी टेस्ट की थी, इतनी अच्छी लगी कि मैंने सोचा क्यों ना आज किचन में इसे बनाया जाए। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही यमी लग रही थी। तो बैटर को कुछ इस कंसिस्टेंसी का आपको रेडी करना है। अब चलते हैं, लेते हैं ब्रेड के स्लाइसेस। तो चाहो तो आप इसका ब्राउन पार्ट हटा सकते हो, मैं यहाँ नहीं रिमूव कर रही हूँ। आपको क्या करना है, जो मिक्सचर हमने ये रेडी करके रखा है आलू का, ये पूरे ब्रेड के स्लाइस में इस तरह से फैला लेना है स्पून से, और कुछ इस तरह लगाना है कि बहुत मोटी लेयर नहीं, हल्की पतली पतली लेयर जो है हम इसकी अप्लाई करेंगे। कोई भी सॉस, चटनी कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको इस मसाले को लगाना है। अब इसके ऊपर लगाना है Paneer का स्लाइस। तो खूब मोटा सा स्लाइस है ये Paneer का, जिसे अच्छे से कट करेंगे और क्या करेंगे, सेंटर में इस तरह से प्लेस कर देंगे। तो लीजिए, ये पूरा हमने कवर अप कर दिया दोनों स्लाइसेस में। इसी तरह से बाकी भी स्लाइसेस आप रेडी कर लें। उसके अंदर आपको इसी तरह से इस मिक्सचर को लगाना है, then उसमें स्लाइस रख के उसे कवर अप कर देना है। अब जो हमने बैटर बना के रखा है उसमें अच्छे से इसको कोट कर लेना है, पूरे चारों तरफ से अच्छे से इसे कोट कर लें। ऑयल को बिल्कुल गर्म रखा है यहाँ मैंने, और इसमें डाल देंगे हम, फ्राई करेंगे गोल्डन कलर आने तक। तो देखिएगा ये जब आप इस तरह इसको पलटें तो दूसरे स्पून की हेल्प ले लें ताकि तेल जो है वो बाहर ना छलके। अब क्या करेंगे, प्लेट में निकालेंगे और इसे सेंटर से हम कट कर लेंगे। तो लीजिए, यहाँ पर ये हमारा breadpakora जो है Paneer की स्टफिंग वाला ये बनकर रेडी है। गाइस, इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, खाने में बहुत ही अमेजिंग लगता है। बिना।